जय हिंद दोस्तों। दो बैंक्स के बारे में स्टडी करने वाले हैं चार्ट पैटर्न्स पे, एक प्राइवेट बैंक ICICI bank, दूसरा सरकारी PSU bank State Bank of India. And दोनों स्टॉक जो है फिलहाल मतलब ज़्यादा कुछ हरकत कर नहीं रहे हैं एंड आने वाले समय में बढ़िया लेवल्स कौन से देखने मिल सकते हैं, ऊपर की तरफ की बात करेंगे, नीचे की तरफ की बात करेंगे इन दोनों स्टॉक्स के ऊपर। एंड चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो मैं आपको बता दूं, मेरी पूरी कोशिश हमेशा ये होती है जो अननोन अपॉर्चुनिटीज़ होती है, मतलब जहाँ पे मतलब कुछ भी नहीं हो रहा है बट वो फंडामेंटली अच्छे स्टॉक्स होते हैं एंड एक्शन होने की पूरी संभावना होती है फ्यूचर में, वो आपके सामने पेश करने की कोशिश करता हूँ। एक बार you know stock मतलब एक्शन में आ जाता है तो सभी लोग मतलब बहुत लोग बातें करते हैं, फिर मतलब बहुत कुछ हो जाता है स्टॉक में। बट हमें ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ को आइडेंटिफाई करना है जहाँ पे कुछ भी नहीं हो रहा है एंड फंडामेंटली अच्छे स्टॉक्स हैं, वहाँ पे पैसे बनने की गुंजाइश है। ऐसे स्टॉक को समय के पहले मतलब स्पॉट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ऐसी अननोन अपॉर्चुनिटीज़ मतलब यहाँ पे एक्शन कुछ नहीं हो रहा है, ऐसे आपके सामने पेश करने की हमेशा कोशिश रहती है मेरी। ऑल्सो आपको जो भी रिसर्च करना है स्टॉक के बारे में, पोजीशन लेने के पहले करना है। एक बार पोजीशन आपने ले ली ना, मतलब टाइम फ्रेम प्लान कर लीजिए, फिर उसके बाद स्टॉप लॉस हिट होगा या फिर टारगेट हिट होगा, that's it. दोनों में से एक चीज़ होगी। बाद में आपको कुछ दिमाग पे लोड नहीं लेना है, एकदम ही चिल आउट रहना है। बट हाँ, डिसिप्लिन के साथ टारगेट पे एग्जिट करना है, स्टॉप लॉस पे भी एग्जिट करना है, जो भी टाइम फ्रेम है उसके हिसाब से प्लान करके। ऑल्सो आपको क्या करना है ना, आपको दूसरे किसी भी स्टॉक को चेस नहीं करना है। दूसरे किसी स्टॉक का मतलब समझिए कि आपने प-, कहीं कि-, किसी को सुन लिया या फिर मतलब कहीं पे पढ़ लिया एंड अगले दिन वो स्टॉक चलना शुरू हो गया, तो आप में ये मिस आउट की जो फीलिंग होती है ना, fear of missing out, FOMO कहते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। क्योंकि कैसा होता है ना, मतलब स्टॉक्स मतलब ट्रेडिंग करने का या फिर पोजीशंस क्रिएट करने का तरीका होता है, और वो तरीका कैसा होता है मैं आपको बता दे रहा हूँ। अच्छा, सबसे पहले तो अगर कोई अपॉर्चुनिटी मिस हो गई ना, कोई गम नहीं होना चाहिए, because बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज मार्केट में, ठीक है। एंड मार्केट में काम करने के लिए मैं आपको एक सिंपल चीज़ बता दूंगा, अगर वो आप फॉलो करोगे तो बहुत अच्छा लम-, लंबे समय में आप काम कर सकते हो। आ, आपने देखा होगा जंगल में तरह तरह के जो एनिमल्स होते हैं वो शिकार करते हैं, ठीक है। कुछ, कुछ शिका-, कुछ एनिमल्स कैसे होते हैं ना, मतलब उनको जिस चीज़ का शिकार करना है, जिस प्राणी का शिकार करना है, जिस किसी भी पर्टिकुलर चीज़ का शिकार करना है, उनको जैसे वो भागती हुई उनके सामने से दिखती है, वो भी उनके पीछे दौड़ लगाना शुरू करते हैं एंड उनके पीछे दौड़ते रहते हैं। फिर वो मिलेगी या नहीं पता नहीं आगे जाके क्या होता है, बट उनके पीछे दौड़ना शुरू कर देते हैं, ठीक है। कुछ कैसे होते हैं, कुछ छुप के बैठते हैं, मतलब फोकस, फोकस एक जगह पर बैठे होते हैं छुप के शांति से, एंड जब वो चीज़ उनके सामने अचानक से आती है ना, तब वो अपना एक्शन करते हैं, ठीक है। सो ये दो तरह के लोग हो गए, मतलब एक बस चीज़ों के पीछे भागते रहते हैं, एक श-, शांति से बैठे एक जगह पे इंतज़ार कर रहे हैं। सो मार्केट में भी आपको क्या करना है, चिल आउट होकर एक जगह पे मतलब you know list बना के बैठना है, स्टॉक्स पे फोकस रखना है, एंड जब आपको लगता है आपके लेवल्स आ गए उसके हिसाब से काम करना है। एंड इस तरह से अगर आप काम करोगे तो बढ़िया तरीके से लंबे समय में आपको सक्सेसफुल होना ही है।
तो चलिए अब स्टडी शुरू करते हैं ICICI बैंक के ऊपर। एंड पिछली बार हमने स्टडी की थी 667.45 का रेजिस्टेंस ऊपर की तरफ निकाला, 700 730 की रेंज हमको क्लियरली देखने मिल रही थी। एंड एग्जैक्टली स्टॉक ने सात सौ चौंतीस दशमलव आठ, सेवन थ्री फोर पॉइंट एट का एक हाई लगा दिया एंड वहाँ से स्टॉक आ गया नीचे। सो यही मज़ा आएगा जब आप भी अगर स्टडी करोगे एंड पोजीशन बनाओगे, एग्जैक्टली जो रेंज होती है उसी के आसपास से मतलब, आ, मतलब you know action भी आपको देखने मिलेगा। सो 734 का हाई लगा दिया, 730 हमारी ऊपर की रेंज थी एंड अभी स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है। अभी स्टॉक किस तरह से काम कर रहा है देखो, स्टॉक एक बेसिक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की, इससे पता चल गया स्टॉक का जो ट्रेंड है वो क्या है, वो है ऊपर। अब सारे लेवल्स मैं इस तरफ ले लूँगा, हम सारे लेवल्स को हम अपडेट करने वाले हैं अभी। अब और एक ट्रेंड लाइन खींचूंगा एंड सारे डाउट्स जो है क्लियर हो जाएंगे। यहाँ पे देखिए स्टॉक जो है ऊपर की तरफ किस तरह से जा रहा है, राइजिंग वेज पैटर्न में काम कर रहा है। ये देखो दोनों लाइन को मैंने खींच लिया है, राइजिंग वेज पैटर्न में स्टॉक काम कर रहा है। सो आने वाले समय में रेंज नैरो होने की पूरी संभावना है। अब आने वाले दिनों में ऊपर की तरफ जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो कौन सा दिन है, और वो है ये कौन सा लेवल है जो इस रेंज की हाईएस्ट क्लोजिंग है, अब तक की हाईएस्ट क्लोजिंग है सेकंड सितंबर 2021 की, एंड that is seven two five point fifteen, सात सौ पच्चीस दशमलव पंद्रह। ये मैं लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, इस पे देना है ध्यान। सो जो ट्रेडर्स है एक दिन से लेकर पाँच दिन तक पोजीशन बनाते हैं, आपके लिए जो कंजेशन की रेंज है ऊपर की तरफ, मतलब जब जब इस रेंज के आसपास आएगा तब आपको बिकवाली देखने मिलेगी या फिर थोड़ी सी रुकावट देखने मिलने वाली है। Seven two five point fifteen मैं यहाँ पे लेवल लिख देता हूँ सात सौ पच्चीस दशमलव पंद्रह। तो स्टॉक एग्जैक्टली वहाँ से तकरीबन सात रुपये अभी भी दूर है, ठीक है, सात रुपये अभी भी दूर है। अब नीचे की तरफ जो स्टॉप लॉस का लेवल है वो क्या है, स्टॉप लॉस का लेवल है ये, एंड जो एग्जैक्ट लेवल मैं आपको बता रहा हूँ वो है ये सेवन जीरो फाइव। स्टॉक इसी लेवल के आसपास से घुमा था पिछले समय। सो आपकी जो रेंज यहाँ पे डिफाइन हो गई है सात सौ पाँच, सात सौ पच्चीस, यहाँ पे, यहाँ पे रेंज के जहाँ भी मतलब पहले स्टॉक आता है आप कॉन्ट्रा ट्रेड लेके काम कर सकते हैं। मतलब सात सौ पच्चीस के आसपास आ गया थोड़े हल्के हो गए, सात सौ पाँच, सात सौ के आसपास आ गया तो थोड़ी मतलब, आ, खरीदारी की पोजीशन बना सकते हैं। सो ये आपकी रेंज हो गई। अब आने वाले समय में तेज़ी बनती है सात सौ पच्चीस दशमलव पंद्रह, इसके ऊपर स्टॉक निकलता है, इसके ऊपर बंद होना शुरू करता है, क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेकआउट मिलता है, तो स्टॉक जिस रेंज में जा सकता है वो है seven six zero and seven nine five, सात सौ साठ, सेवन नाइन फाइव, इस रेंज में स्टॉक क्लियरली आपको सेटल होता हुआ दिख सकता है। नेक्स्ट, जिनको इन्वेस्टमेंट करना है स्टॉक में, एंड इन्वेस्टमेंट के लेवल्स कौन से हैं, गिरावट होती है तो सिक्स सेवेंटी एंड सिक्स वन फाइव, छः सौ सत्तर, छः सौ पंद्रह, इस रेंज में अगर स्टॉक मिलता है आपको आने वाले समय में। एंड जिनको भी इन्वेस्टमेंट करना है you have to make sure कम से कम तीन महीने के लिए आप पोजीशन को होल्ड करोगे तो ही हम उसे इन्वेस्टमेंट कह सकते हैं। फिर अपनी फाइनेंशियल कैपेसिटी के हिसाब से तीन महीने, छः महीने, नौ महीने जितना भी आपको मतलब पोजीशन को मतलब टाइम फ्रेम को अपडेट करना है कर सकते हैं। ऑल्सो हर क्वार्टर में रिजल्ट्स आते हैं, रिजल्ट्स का अपडेट भी ज़रूर लेना है and as per that position पे एक्शन भी ज़रूर लेना है।
अभी हम दूसरे बैंक के ऊपर जाएंगे, पीएसयू दिग्गज एसबीआई, उसके ऊपर स्टडी करेंगे। उसके पहले एक अपडेट, अगर आप demat cum trading account open करने का प्लान कर रहे हैं तो आप अपना अकाउंट फाइव पैसा डॉट कॉम के साथ ओपन कर सकते हैं। पहली इंपॉर्टेंट बात, अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जैसे आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा यानी कि केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा, फाइव पैसा डॉट कॉम की तरफ से आपके अकाउंट में टू फिफ्टी रुपीज़ क्रेडिट किए जाएंगे एंड उन पैसों से आप आपकी पसंद के शेयर्स खरीद सकते हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट बात, पहले महीने के लिए जो ब्रोकरेज चार्जेस आपको पे करने हैं वो है zero rupees per order and after first month, पहले महीने के बाद आपको पे करना है ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर। ये पूरा ऑफर फाइव पैसा डॉट कॉम की तरफ से है। ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप वेबसाइट विजिट कर लीजिए five Paisa dot com. And account open करने का मन बना लिया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, जो हमारा रेफरल लिंक भी है, उस पर क्लिक करके डायरेक्टली आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। ऑल्सो टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ना है तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, उस पर क्लिक करके आप हमारे साथ वहाँ पर जुड़ सकते हैं। अभी हम दूसरे स्टॉक के ऊपर स्टडी करेंगे और वो है SBI, State Bank of India. पिछली बार स्टडी की थी चार सौ चौंतीस पैंतीस का, देखिए किस तरह से बड़ा रेजिस्टेंस था। इसके आसपास स्टॉक तकरीबन एक जून से लेके तकरीबन उनतीस जुलाई दो महीने उसी रेंज में स्टॉक ने किया कंसोलिडेट। एंड तभी हमें क्या समझ में आ रहा था, ऊपर की तरफ की जो रेंज थी वो थी चार सौ पचपन पचहत्तर एंड स्टॉक ने हाई लगा दिया, that was four six seven point four five. Yes, four six seven point four five. So जो रेंज थी उसके आसपास जाके स्टॉक में फिर से हो गया करेक्शन। अब सारे लेवल्स यहाँ पे हम फिर से करेंगे अपडेट एंड सारे लेवल्स में यहाँ पे ले लेता हूँ। अब थोड़ा सा जूम कर दूंगा ताकि हर चीज़ क्लियरली हमें समझ, समझ में आए। यहाँ पे देखिए स्टॉक ने क्या किया, यहाँ पे एक हाई लगा दिया एंड स्टॉक ने एक बेसिक फॉलिंग ट्रेंड लाइन में ड्रॉ करता हूँ तो क्या समझ में आ रहा है, यहाँ पे हो गया ब्रेकआउट और स्टॉक जो काम कर रहा था वो काम कर रहा था फॉलिंग वेज पैटर्न में। जी हाँ, फॉलिंग वेज पैटर्न में कर रहा था स्टॉक काम। नेक्स्ट यहाँ पे लो लगाने के बाद एक बेसिक ट्रेंड लाइन फिर से हम ड्रॉ करेंगे ऊपर की तरफ। इसको मैं सेट कर देता हूँ थोड़ा सा यहाँ पे, तो हमको समझ में क्या आ रहा है, हमको समझ में आ रहा है स्टॉक का ट्रेंड अभी भी ऊपर ही है एंड पिछले दो दिनों में बढ़िया तेज़ी बनी है। जी हाँ, पिछले दो दिनों में बढ़िया तेज़ी बनी है। सो किसी को नई पोजीशन बनानी है तो थोड़ा सा आपको रुकना है, उसके बाद पोजीशन बनानी है। नेक्स्ट, अब स्टॉक के लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो कौन सा है, जिस रेंज में स्टॉक आ रहा है उस रेंज की हाईएस्ट क्लोजिंग है वो है चार अगस्त की four five six point nine five. इस पर ध्यान देना है, four five six point nine five. So जो ट्रेडर्स है एक दिन से लेके पाँच दिन तक पोजीशन बनाते हैं, उनके लिए जो रेंज है ऊपर की तरफ आ गई है four five six point nine five. जब जब स्टॉक इसके आसपास आएगा तो थोड़ी सी कंजेशन, थोड़ी सी बिकवाली देखने मिल सकती है। आप देख सकते हैं किस तरह से पिछले दो सेशन में बहुत बढ़िया तेज़ी के साथ स्टॉक ऊपर आया है। अभी भी चार सौ पचपन के आसपास स्टॉक पहुंच गया है, काम कर रहा है। सो ऊपर की तरफ four fifty six, four fifty seven resistance and नीचे की तरफ जो स्टॉप लॉस का लेवल है ट्रेडर्स के लिए वो क्या है, वो है ये, it is 425, 425, 430 इस रेंज को आप समझिए, मतलब 425 के आसपास आ गया थोड़ी खरीदारी की पोजीशन बना सकते हैं एंड 455 56 के आसपास आ गया तो थोड़ी हल्के, थोड़े आप हल्के हो सकते हैं। प्रेजेंटली उसी रेंज के आसपास स्टॉक काम कर रहा है, तो अभी पोजीशन बनाने की घाई ना करे, ब्रेकआउट होने दे, ब्रेकआउट होने के बाद थोड़ा कंसोलिडेट होने दे या फिर थोड़ा सा कूल ऑफ होने दे, नीचे की तरफ आने दे। ये मैं ट्रेड, ये मैं ट्रेडर्स के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। अब 456.95 को स्टॉक निकाल देता है, क्लोजिंग बेसिस के इसके ऊपर बंद होना शुरू हो जाता है, ब्रेकआउट मिल जाता है, तो आने वाले एक से डेढ़ महीने में 475 एंड 500, 475, 500 इस रेंज में स्टॉक जाता हुआ दिख सकता है। नेक्स्ट, जिनको निवेश करना है और उनके लिए लेवल्स कौन से हैं, 430 एंड 400, 430, 400 रुपये निवेश के लेवल्स। एंड निवेश हम किसे कह सकते हैं, जो कम से कम तीन महीने के लिए पोजीशन होल्ड करेंगे उनको, ठीक है। तीन महीने के लिए होल्ड करना है, छः महीने नौ महीने जैसी अपनी फाइनेंशियल पोजीशन मतलब फाइनेंशियल कैपेसिटी, रिस्क कैपेसिटी आपको अलाउ करती है, कितने महीने तक पैसों की आपको ज़रूरत नहीं है उसको आपको समझना है, तब तक आपको पोजीशन को होल्ड करना है। बट कम से कम तीन महीने के लिए होल्ड करोगे उसे ही हम निवेश कह सकते हैं, यानी कि इन्वेस्टमेंट कह सकते हैं। ऑल्सो यहाँ पे थोड़ा सा डीप में समझे तो क्या समझ में आ रहा है, स्टॉक यहाँ पे असेंडिंग ट्रायंगल की जो पैटर्न होती है, जी हाँ, असेंडिंग ट्रायंगल की जो पैटर्न होती है उसमें काम कर रहा है एंड एग्जैक्टली रेंज के हायर एंड के आसपास अभी पहुंच गया है। सो हो सकता है आने वाले थोड़े दिन मतलब स्टॉक थोड़ा सा कंसोलिडेट करे एंड रेंज के नियर एंड के एंड के आसपास आके स्टॉक ब्रेकआउट करने की कोशिश करे। सो दोस्तों, दो स्टॉक्स के ऊपर स्टडी की, दो बैंक्स के ऊपर स्टडी की, एक प्राइवेट बैंक ICICI बैंक 718-19 के आसपास काम कर रहा है एंड दूसरा पीएसयू दिग्गज bank State Bank of India range के एग्जैक्ट हायर एंड के आसपास पहुंच गया है, मतलब ब्रेकआउट की तैयारी कर रहा है। नई पोजीशन बनानी है, थोड़ा सा ठंडा कूल ऑफ होने दीजिए स्टॉक को, एसबीआई को, फिर ही पोजीशन बनाइएगा। एंड सबसे पहले तो मैं आपको आपसे कहना चाहूँगा, स्टडी आपको जो है वीडियो के माध्यम से जो पेश की लगी कैसी है, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। ऑल्सो आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए किसी पर्टिकुलर स्टॉक के ऊपर स्टडी करूँ, वो स्टडी आपके सामने पेश करूँ वीडियो के माध्यम से, तो स्टॉक का नाम अलॉन्ग विद that कितने समय के लिए आप उस स्टॉक को होल्ड करने का प्लान कर रहे हैं वो भी मेंशन ज़रूर कीजिएगा। तो शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।